What is up coders, आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि किस तरह हम लोग प्लॉटिंग कर सकते हैं अपने डेटा की और प्लॉटिंग करना क्यों ज़रूरी है और वो कौन कौन से बेसिक प्लॉट्स हैं जिनको हम बनाकर अपने Data Science की जो स्किल्स हैं उनको और अच्छी तरह से होन कर सकते हैं। तो गाइज़ मैं यहाँ पर जो है बिल्कुल भी टाइम वेस्ट ना करते हुए राइट क्लिक करूँगा, यहाँ पर विंडोज़ पावरशेल खोल दूंगा। पावरशेल खोलकर मैं लिखूंगा जुपाइटर नोटबुक, लेकिन उससे भी पहले मुझे जो करना है वो करना है cd tilde, क्योंकि मैं सिस्टम 32 में जुपाइटर नोटबुक नहीं बनाना चाहूँगा। अब अगर मैं यहाँ पर जुपाइटर नोटबुक बना दूंगा तो मेरी नोटबुक जो है लॉन्च हो जाएगी, आप लोग देखना। अगर गाइज़ आप लोगों ने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है फॉर एनी रीज़न, तो गाइज़ इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए, क्योंकि इस तरह के वीडियोज़ आते रहेंगे और आप लोग जो है इस चैनल पर मेरे सारे के सारे वीडियोज़ और प्लेलिस्ट जाकर देख सकते हैं। सो गाइज़ मैं आ गया यहाँ पर होम पर। अब मैं क्या करूँगा, न्यू पाइथन 3 नोटबुक पर जाऊँगा और एक नई पाइथन 3 की नोटबुक बना लूँगा। अब मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर लिखूँगा चार्टिंग, बेसिक चार्टिंग लिख देता हूँ जो कि आप लोग को मैटप्लॉटलिब में आनी चाहिए। अब आप में से कई लोग आर्ग्यू करेंगे कि यार मैटप्लॉटलिब ही क्यों यूज़ करें, और भी पाइथन की लाइब्रेरी हैं। तो गाइज़ अगर आप लोग एक बिगिनर है Data Science के तो मैटप्लॉटलिब से आप लोग स्टार्ट करें और मेरे हिसाब से ये सबसे सही तरीका है अगर आप लोग चार्टिंग अच्छे से सीखना चाहते हैं। इस वीडियो में मैं पूरा मैटप्लॉटलिब तो कवर नहीं कर पाऊँगा, लेकिन सिर्फ Data Science के लिए आपको जितना मैटप्लॉटलिब चाहिए और आप लोग को अपनी प्लॉटिंग चार्टिंग वगैरह करने के लिए जो चार्ट्स चाहिए, जो चार्ट ज़रूरी है वो मैं आप लोगों को बस बताऊँगा यहाँ पर। और उसके बाद अगर आप लोगों को किसी दूसरे तरह के चार्ट्स बनाने हैं तो आप मैटप्लॉटलिब की डॉक्यूमेंटेशन देखकर बना सकते हैं। सो गाइज़ अभी यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक और विंडोज़ पावरशेल खोल लूँगा और अगर आप लोगों ने इंस्टॉल नहीं किया है अपना मैटप्लॉटलिब तो आप लोग पिप इंस्टॉल मैटप्लॉटलिब की मदद से इंस्टॉल कर सकते हैं। सिर्फ लिखिए पिप इंस्टॉल और लिख दीजिए मैटप्लॉटलिब, और जैसे आप लोग पिप इंस्टॉल मैटप्लॉटलिब लिखेंगे गाइज़ आप लोगों को मैटप्लॉटलिब डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा और वो इंस्टॉल हो जाएगा। क्योंकि मेरा ऑलरेडी डाउनलोडेड है इसलिए यहाँ पर लिख कर आ रहा है requirement already satisfied. So guys चलो चलते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए हुए और यहाँ पर लिख देते हैं सबसे पहले इंपोर्ट मैटप्लॉटलिब। अगर आप लोगों ने इंपोर्ट मैटप्लॉटलिब लिखा और आपका जो मैटप्लॉटलिब है वो इंपोर्ट हो गया सक्सेसफुली, इसका मतलब आप लोगों ने सही से इसको डाउनलोड कर लिया है। लेकिन यहाँ पर जब क्योंकि हम जुपाइटर नोटबुक यूज़ कर रहे हैं, plt.show जब हम करेंगे, एक फंक्शन जो कि मैं आप लोगों को बताऊँगा अभी आने वाले टाइम में, वो इसमें काम नहीं करता क्योंकि ये एक ब्राउज़र है। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, एक लाइन मैजिक का इस्तेमाल करते हैं, इसका नाम है मैटप्लॉटलिब और स्पेस देके आपको इनलाइन लिखना है। मैटप्लॉटलिब और इनलाइन ये क्या करता है कि आपको जो सारे के सारे चार्ट्स हैं वो यहीं पर बना के दे देता है। तो ये बहुत ही अच्छा जो है फीचर है। और अब मैं इसको यहाँ पर रन करूँगा, देखिए आसानी से रन हो गया। एक और बात मैं जो आपको बताना चाहता हूँ कि अगर मैं यहाँ पर इंपोर्ट मैटप्लॉटलिब लिख दूंगा तो पूरी की पूरी मैटप्लॉटलिब लाइब्रेरी को इंपोर्ट कर देगा। मैं नहीं चाहता कि मैं अपनी पूरी की पूरी मैटप्लॉटलिब लाइब्रेरी को इंपोर्ट करूँ, क्योंकि अगर मैं सारी मैटप्लॉटलिब को इंपोर्ट करूँगा तो एक तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, दूसरी बात यह कि मैं फालतू में वो चीज़ें इंपोर्ट क्यों करूँ जिनको मैं यूज़ नहीं करने वाला हूँ। मैं यहाँ पर लिखूँगा फ्रॉम मैटप्लॉटलिब Import pyplot as plt। Guys यहाँ पर मैंने एज PLT इसलिए किया क्योंकि जितने भी मैटप्लॉटलिब के एग्जाम्पल्स वगैरह ऑनलाइन दिए हुए हैं सब लोग PLT करते हैं, और इससे क्या होता है कि आपके कोड का एक स्टैंडर्ड बन जाता है। अगर आप लोग अपना कोड, अगर कोई भी लाइन एग्जीक्यूट करना चाहते हैं और उसके बाद आप लोग यहाँ पर मान लीजिए PLT की जगह प्लॉट लिख देते हैं, तो आपका कोड और उनका कोड जो है इन लाइन नहीं रहेगा। तो हम चाहते हैं कि आप जिस तरह के इंपोर्ट्स यूज़ कर रहे हैं उसी तरह के इंपोर्ट्स और लोग भी क्या यूज़ कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। आप यहाँ पर इसको इंपोर्ट पाईप्लॉट भी कर सकते थे और फिर पाईप्लॉट डॉट करके चीज़ों को यूज़ करते थे, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप लोग इंपोर्ट पाईप्लॉट एस PLT ही करें और आपको बहुत जल्दी पता चल जाएगा SPLT करने का क्या फ़ायदा है। तो मैं इसको रन कर दूंगा तो मुझे कोई एरर नहीं मिलेगा। इसी में मैं क्या करूंगा, एक numpy array जो है वो ऐड करूंगा, या फिर मैं लिस्ट भी ऐड कर सकता हूं। तो अगर मैं यहाँ पर लिखूं plt.plot और इसके बाद मैं इसको लिस्ट दे दूं बेसिक सी, मान लीजिए मैंने यहाँ पर 1 2 3 दे दिया और 4 5 6 दे देता हूँ, या फिर कुछ और दे देता हूँ, 2 5 7 दे देता हूँ, plt.show, और जैसे मैं शिफ्ट एंटर करूँगा आप लोग देखिए यहाँ पर ये प्लॉट हो चुका है। पहला जो पॉइंट इसने प्लॉट किया है वो है 1, 2, दूसरा पॉइंट जो प्लॉट किया है वो है 2, 2 और सॉरी वो है 2, 5, क्योंकि यहाँ पर सेकंड इंडेक्स नंबर 1 में 2 है और इंडेक्स नंबर 1 में यहाँ पर 5 है, तो 2, 5 प्लॉट होगा। उसके बाद 3, 7 प्लॉट होगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं 3 और ये 7। तो हमने ब्राउज़र के अंदर ही जो है अपना मैटप्लॉटलिब के चार्ट्स को जो है इंपोर्ट कर लिया है। अब गाइज अगर मैं आप लोगों को बोलूँ कि यहाँ पर जो है एक हेडिंग दिखाओ चार्ट में और एक्स और वाई एक्सिस के लेबल्स भी दिखाओ, तब आप लोग क्या करोगे? गाइज उसको करने के लिए मैं क्या करूँगा, इसको इसी को कॉपी कर लूँगा नीचे। और मैं कॉपी क्यों करूँगा इसको नीचे, क्योंकि मैं आपको कोड मुझे देना है तो मैं यहाँ पर चेंज नहीं करूँगा, आप लोगों को कोड भी मुझे देना होता है ट्यूटोरियल के बाद। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर एक काम करता हूँ, बताता हूँ आप लोगों को किस तरह आप लोग ये कर सकते हैं। तो मान लीजिए मैंने यहाँ पर लिखा है plt.plot ये और ये, और मैं चाहता हूँ इस प्लॉट में ऐड करना एक तो हेडिंग और जिसको मैं टाइटल बोलूँगा। तो मैटप्लॉटलिब में अगर आपको हेडिंग प्लॉट करनी है तो उसके लिए आपको लिखना पड़ता है plt.title और उसके बाद आप लोग को टाइटल लिखना पड़ेगा। और मान लो मैं यहाँ पर लिखूँगा हैरीज डेटा, अगर मैं हैरीज डेटा यहाँ पर लिखूँगा तो मुझे हैरीज डेटा मिल जाएगा मेरी हेडिंग के तौर पर। और मान लो एक्स एक्सिस पे मान लीजिए मेरे पास है, मैं एक्स और वाई लिख देता हूँ यहाँ पर, मुझे क्योंकि कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या लिखूँ, तो मैं यहाँ पर वाई लेबल लिखूँगा और वाई लेबल एक फंक्शन होता है जो कि इनपुट में लेता है वाई, और मैं लिख देता हूँ this is Y, और इसी तरह मैं एक्स लेबल भी कर देता हूँ और लिख दूंगा this is x. तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर एक्स लेबल मैंने लिखा और यहाँ पर मैंने लिख दिया this is x. अब मैं शिफ्ट एंटर करूँगा, देखिए यहाँ पर हेडिंग में आ गया हैरीज डेटा और यहाँ पर आ गया this is Y, यहाँ पर आ गया this is x. ये बेसिक मैटप्लॉटलिब है। तो अब आने वाले जो मेरे सेल्स हैं उसमें मैं क्या करूँगा, यहाँ पर आगे आप लोग को बताऊंगा कि अगर मान लीजिए एक ही प्लॉट में आप लोगों को दो दो मान लीजिए लाइंस प्लॉट करनी है अलग अलग, तो वो आप कैसे करेंगे। ऐसा अब आप लोग क्यों करेंगे, ऐसा आप लोग कंपैरिजन रीजंस के लिए कर सकते हैं। मान लीजिए आपके पास दो तरह के डेटा हैं, आप उसको एक ही प्लॉट पे प्लॉट करना देखना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए किसी चैनल का सब्सक्राइबर काउंट है कि यार किसने किसको कब क्रॉस किया सब्सक्राइबर काउंट में, उसका डेटा आपके पास एक नमपाई एरे के तौर पर है, तो उसको आप लोग यहाँ से डाउनलोड करके और देख सकते हैं कि यार हाँ अच्छा कि ये इसने इसको इस डेट पर क्रॉस किया, अच्छा इसने इससे ऐसे किया, तो वो सब चीज़ें आप लोग जो है वो इन्फेरेंस निकाल सकते हैं। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पर एक फ्रेश प्रोग्राम लिखूँगा और आप लोगों को ये भी बताऊँगा कि जो ये यहाँ प्लॉट है उसका स्टाइल आप किस तरह चेंज कर सकते हैं। ये मैं इन डेप्थ मैटप्लॉटलिब का ट्यूटोरियल नहीं बना रहा हूँ, मैं सिर्फ आपको उतना मैटप्लॉटलिब बता रहा हूँ जिससे कि आपका जो Data Science का काम है वो चल जाए। और अगर इन डेप्थ मैटप्लॉटलिब के ट्यूटोरियल में आप इंटरेस्टेड हैं, यानी कि आप ये पूरे चार्टिंग वगैरह की उसमें जाना चाहते हैं बहुत ही ज़्यादा डेप्थ में, तो आप लोग मेरा मैटप्लॉटलिब का ट्यूटोरियल चेकआउट कर सकते हैं जो कि जल्दी आने वाला है इसी चैनल पर। तो आप लोग सब्सक्राइब कर लो यार इस चैनल को अगर आप लोगों ने अभी नहीं किया, और बेल आइकन को भी क्लिक कर दो। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर लिखूंगा from matplotlib import pyplot as plt, import pyplot pyplot as plt। मैं इसको देखता हूँ कि कोई, अरे मैंने मैटप्लॉटलिब की स्पेलिंग गलत लिख दी है, तो इसलिए अगर मैं मैट लिख के टैब दबाऊंगा तो वो ज़्यादा अच्छा है। तो matplotlib import pyplot as plt। अब मैं इसके बाद क्या करूँगा, यहाँ पर एक x बनाता हूँ। मान लो मैं x बना रहा हूँ 1, 5 और 4, और इसके बाद मैं एक y बनाऊँगा, और मान लो मैं y बना रहा हूँ क्या, मान लो कोई बड़ा नंबर ले लेते हैं 23, और इसके बाद मैं 45 ले लेता हूँ, फिर उसके बाद मैं 89 ले लेता हूँ। और इसके बाद मैं क्या करूँगा, x2 y2 भी लिखूँगा। तो मैं x2 y2 फटाक से बिना आपका टाइम वेस्ट किए कोई रैंडम नंबर लेके बना देता हूँ, और इसी तरह मैं y2 भी बना देता हूँ। y2 is equal to मैं यहाँ पर लिख देता हूँ 5, 8 और 9। ज़्यादा कोई टेंशन वाली बात नहीं, मैंने is equal to की जगह यहाँ पर जो है ये लगा दिया है, और मैं सिंटेक्स जो है इसका ज़रा ठीक कर लेता हूँ। अब मैंने xy और x2 y2 कर दिया है। अब क्या करते हैं, सबसे पहले xy को प्लॉट करते हैं। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा plt.show और उसके बाद मैं लिखूँगा x, y, और जैसे ही मैं x, y लिखूँगा, सॉरी मुझे plt.show नहीं, मुझे plt.plot करना चाहिए क्योंकि शो बाद में करेंगे, पहले प्लॉट करेंगे। मैंने plt.plot xy करा, अब मैं plt.plot x1 y1 कर दूंगा यहाँ पर। तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर, सॉरी x2 y2 जो कि मैंने ऊपर लिया हुआ है, और इसके बाद मैं यहाँ पर लिख दूंगा plt.show। इतना मैं करूँगा तो आप लोग देखिए यहाँ पर दो लाइन्स प्लॉट हो गई हैं, लेकिन ये थोड़ी सी अगली दिख रही है क्योंकि डेटा पॉइंट्स बहुत ज़्यादा रैंडम है। अब आप लोग देखिए इसने दो अलग अलग कलर्स ऑटोमेटिकली चूज़ कर लिए इन पॉइंट्स के लिए। अब यहाँ पर जो दो पॉइंट्स थे मेरे x2 y2 वाले, वो आप लोग देख सकते हैं थोड़े से सिमिलर है। पहले 3 5 है, फिर 3 9 है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं 3 5 प्लॉट किया है इसने, फिर 3 9 यहीं पे प्लॉट किया है। तो थोड़ी सी अगली दिख रही है क्योंकि डेटा रैंडम है, so please excuse me for that. अब मैं यहाँ पर आप लोग को बताऊँगा अगर आप लोग स्टाइल चेंज करना चाहते हैं प्लॉट का, तो उसके लिए आप लोग क्या करना पड़ेगा और क्या मतलब है स्टाइल का यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा फ्रॉम matplotlib import style, और इंपोर्ट स्टाइल करने के बाद मैं इसके बाद यहाँ पर लिख दूंगा स्टाइल डॉट यूज़, और यहाँ पर क्या लिखूंगा मैं ggplot। ये एक तरह का स्टाइल है। और यहाँ पर कह रहा है matplotlib not defined, क्योंकि matplotlib की स्पेलिंग मैंने गलत लिख दी है। अब मैं इसको करूँगा, देखिए एक नई तरह का आपके पास स्टाइल आया। तो बाकी के स्टाइल्स आप चेकआउट करना चाहते हैं तो आप matplotlib styles Google कर लीजिए। अगर मैं लिखूँ matplotlib style, तो आप लोग को यहाँ पर दिख जाएगा matplotlib के कौन कौन से स्टाइल्स हैं। तो स्टाइल शीट रेफरेंस यहाँ पर डॉक्यूमेंटेशन में आपको मिल जाएगा। तो आप लोग इसको देखिए आराम से, इसमें कोड भी दिए हुए हैं, देखिए कितने सारे स्टाइल्स इसमें दिए हुए हैं, और यहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ भी है कि किस तरह का स्टाइल, पूरा फंक्शन किस तरह बने हुए हैं, तो इसको चेकआउट करो यार। लेकिन अभी यहाँ पर मेरा काम है आप लोग को बेसिक करना, टू गेट you started. तो मैं आप लोगों को बताऊँ, अगर आप लोग लेबल देना चाहते हैं और पता करना चाहते हैं कौन सा प्लॉट कौन सा है, तब आप लोग क्या करेंगे, तो आप लोग लेंगे इसको एक लेबल, जैसे कि मैं यहाँ पर दे रहा हूँ, और मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ लेबल is equal to, जैसे मान लीजिए फर्स्ट दे दूँ और इसको मैं label is equal to second दे दूँ, अगर label is equal to second, और अब रन करूँ तो यहाँ पर लेबल आ जाने चाहिए थे, लेकिन लेबल यहाँ पर नहीं आया है। तो इसका रीज़न क्या हो सकता है देखते हैं। इसका रीज़न ये है कि मुझे यहाँ पर plt.legend को कॉल करना पड़ेगा। plt.legend क्या होता है मैं आप लोगों को बताता हूँ। जब आप plt.legend लिखते हैं, एक चार्ट में लेजेंड क्या होता है जो अभी दिखेगा मैं बताऊंगा, ये है देखो, इसको लेजेंड बोलते हैं। जब तक आप लोग यहाँ पर एक्सप्लिसिटली इस फंक्शन को रन ना करो plt.legend, तब तक ये आपको लेजेंड शो नहीं करता है। सिर्फ लेबल लिखने से काम नहीं चलता है। और यहाँ पर आप लोग को लेजेंड को ये plt.legend को कॉल आउट करना पड़ेगा, तभी आप लोग को ये लेजेंड दिखाएगा। अब यहाँ पर मैं आप लोग को एक और बात बताना चाहता हूँ जो कि है लाइन विड्थ। अभी लाइन विड्थ क्या होता है, मान लो मैं लाइन विड्थ 4 कर देता हूँ और रन करता हूँ, तो आप लोग देखो जो फर्स्ट वाला मेरा चार्ट है वो उसकी लाइन थोड़ी सी मोटी हो गई है, तो आप लोग समझ गए होंगे लाइन विड्थ क्या होता है। अगर मैं इस 4 को मान लो 8 बना दूँ तो ये ऑब्वियस सी बात है बहुत ज़्यादा मोटी हो जाएगी, और अगर इसको 18 बना दूँ तो ये पूरी जो है एकदम सांड हो जाएगी। तो मैं नहीं चाहता ये एकदम सांड जैसे दिखे, इसलिए मैं इसको 3 कर देता हूँ और आप लोग देखिए एकदम सही सही दिख रही है। तो ये थी बेसिक प्लॉटिंग matplotlib की, आप लोग को मैं आशा करता हूँ समझ में आया होगा। अब अगर आप लोग स्कैटर प्लॉट करना चाहते हैं, इसका लाइन प्लॉट नहीं करना चाहते हैं, तो आप लोग क्या कर सकते हैं, plt.plot की जगह plt.scatter कर दीजिए। अब मैं यहाँ पर plt.scatter कर दूंगा तो देखिए स्कैटर प्लॉट आ गया, यानी कि डॉट्स आ गए। और उसी तरह आप लोग अगर स्कैटर प्लॉट नहीं करके हिस्टोग्राम वगैरह प्लॉट करना चाहते हैं तो आप लोग जाइए matplotlib की डॉक्यूमेंटेशन पर, लिखिए matplotlib histogram, और जैसे आप matplotlib histogram लिखेंगे कुछ ना कुछ ज़रूर खुलेगा और आप लोग को जो है कोड मिलेगा। जैसे आप लोग देखिए matplotlib.pyplot.hist आ गया है, तो आप लोग देखिए यहाँ पर इन्होंने बताया हुआ है किस तरह इसको यूज़ करना है। HIST है फंक्शन का नाम, और हमने matplotlib.pyplot को तो PLT किया, तो plt.hist को मैं यहाँ पर चला कर देखता हूँ HIST, और इसको शिफ्ट एंटर करता हूँ तो ये देखो यहाँ पर जो है हिस्टोग्राम इसका आ गया है बनकर x2 का, क्योंकि इसमें ज़्यादा डेटा नहीं है इसलिए।
मैं इसको कंट्रोल जेड करके ऊपर वाले का हिस्ट करता हूँ और फिर देखते हैं कि ये हिस्टोग्राम बनता है कि नहीं। आप लोग देखो यहाँ पर ये हिस्टोग्राम इसने बनाने की कोशिश की, लेकिन मेरा जो ग्राफ है वो बहुत ही अजीब सा है, मेरा जो डेटा है वो बहुत अजीब सा है। जो भी मैं डेटा यूज़ करूँ वो मेरा कंपैटिबल होना चाहिए इसके सिंटेक्स के साथ। तो ये देखो इन्होंने बताया हुआ है कि क्या क्या है। देखो इन्होंने बताया हुआ है कि array of sequence of numbers, input values, और इन्होंने नीचे इसका एग्जाम्पल भी ज़रूर से दिया होगा कहीं ना कहीं, तो आप लोग को उसको ढूंढना पड़ेगा। देखो पाईप्लॉट टेक्स्ट का इन्होंने एग्जाम्पल दिया हुआ है ये। अब अगर मैं यहाँ पर जाऊँ और इस तरह का हिस्टोग्राम प्लॉट करूँ तो ये देखो यहाँ पर इन्होंने दिया हुआ है हिस्ट एक्स 50 डेंसिटी, ये सब इन्होंने दिया हुआ है। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, अभी यहाँ पर हिस्ट में सिर्फ एक्स देता हूँ, वाई को नहीं देता हूँ। और अब इसको ज़रा सा प्लॉट करके देखता हूँ। देखो अब ये दिखा, क्योंकि ये दो पॉइंट नहीं ले रहा है, ये सिर्फ एक पॉइंट ले रहा है, यानी कि एक एरे ले रहा है। तो मैंने इसको इनपुट में दिया 1, 5 और 4, तो इसने 1, 5 और 4 में मुझे ये वैल्यूज़ दे दी। तो मैं चाहता हूँ कि आप लोग जाएं यहाँ पर मैटप्लॉटलिब के जो हिस्टोग्राम वाला एग्जांपल है इसको जाकर एक्सप्लोर करें और यहाँ से पढ़ें कि यहाँ पर कौन सा पॉइंट क्या है और किस तरह जो है हिस्टोग्राम काम करता है। It is not possible कि आप लोग सारे के सारे सिंटेक्स को याद करें, आप लोग को कम से कम डॉक्यूमेंटेशन पर जाकर वहाँ पर उस पॉइंट को पढ़ना पड़ेगा जहाँ पर आप लोग प्लॉट यूज़ करना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए मैं हिस्टोग्राम प्लॉट यूज़ करना चाहता हूँ तो मुझे ये वाला पेज आकर पढ़ना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि क्या होता है हिस्टोग्राम, क्यों होता है हिस्टोग्राम, कैसे होता है हिस्टोग्राम। तो यार आप लोग जाओ यहाँ पे, मैं आशा करता हूँ कि आप लोग को ये वीडियो जो है पसंद आया होगा और आप लोग जो है इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना, क्योंकि यार मैं इस पर काफ़ी अलग अलग तरह की ट्यूटोरियल सीरीज़ डाल रहा हूँ। जैसे कि मैंने डेटा साइंस डाला, मशीन लर्निंग डाला, मैंने PHP chart room डाला, मैंने गिटहब और गिट की ट्यूटोरियल सीरीज़ डाली पूरी। और कोई भी एरर आप लोग को आ जाए तो आप लोग मेरा ये जनरल एरर वाली प्लेलिस्ट खोल के देख सकते हैं। फिर मैंने ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड बना के डाला हुआ है और यहाँ पर कोडिंग डिस्कशन के साथ फेस कैम वीडियोज़ आते रहते हैं। लाइव मैं आता हूँ लर्न इन वन वीडियो, अगर आप लोग पाइथन सीखना चाहते हैं शुरू से आखिर तक तो आप लोग learn Python in one video देख सकते हैं। तो रिसोर्सेज की तो यहाँ पर जो है पूरी भरमार है। बस आप लोग को करना क्या है, चैनल को करना है सब्सक्राइब, बेल आइकन करना है हिट, और अगर ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर से यार कर देना। सो मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये सब पसंद आया होगा। कोड आप लोग को दे दिया जाएगा, मैं आप लोगों को कोड दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में या नीचे कहीं, आप लोग को ये कोड ज़रूर से मिल जाएगा। So thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.